बिलीव मी, ये setdosa का Batter ना आप सिर्फ और सिर्फ दो से तीन मिनट में बनाकर रेडी कर सकते हैं और पूरे परिवार को एक हेल्दी नाश्ता बनाकर दे सकते हैं। ये इतना सॉफ्ट और स्पंजी बनता है ना, बहुत ही टेस्टी लगता है और घर के ही सिंपल से सामान से हम आराम से इसे बना सकते हैं। जो बिगनर्स है उसे भी ये बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आइए मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना ये सॉफ्ट और स्पंजी बना है। ये आप देख रहे हैं ना कितने इसमें जालीदार बनकर रेडी हुए हैं। तो आइए Instant Set Dosa की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने ले लिया है एक कप सूजी। ये कोई सा भी सूजी ले सकते हैं, मोटी पतली कोई भी चलेगा। साथ ही साथ एक कप दही डालेंगे और यहाँ पर दो से तीन बड़े चम्मच मैंने डाल दिया है सोक्ड पोहा। इसको नॉर्मल मैंने पानी में अच्छे से धुलकर फुला लिया था। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। एक से दो पिंच इसमें मैंने चीनी डाला है और यहाँ पर मैं डाल दूँगी पानी। तो ये जो पानी है मैं एक चौथाई कप डाल रही हूँ और इसे बंद कर कर अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो ये जो ब्लेंड करना है ना बहुत ही स्मूथली करना है और बहुत ही फाइन सा हमें पेस्ट को रेडी करना है। ये देखिए यहाँ पर कितना अच्छा सा हमारा Batter जो है जो हमारा बनकर रेडी है। इसे ढक कर हम दो से तीन मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं। आइए अब चटनी को बना लेते हैं। बहुत ही चटपटी सी मूंगफली की चटनी बनती है, बहुत ही अच्छा लगता है इसके साथ में खाने में। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा तेल डाला है, थोड़ा सा यहाँ पर मूंगफली को लिया है और चना दाल को लिया है। ये ईज़िली ग्रॉसरी शॉप पे मिल जाता है। इसे लो फ्लेम पर हमें अच्छे से भून लेना है। और इसकी जो क्वांटिटी है ना, मैंने दो दो चम्मच रखी है बड़ी चम्मच से। हरी मिर्च स्वाद के अनुसार डालेंगे और एक इंच का अदरक का टुकड़ा भी मैं डाल रही हूँ। यहाँ पर मैं लहसुन का यूज़ कर रही हूँ, तकरीबन तीन से चार मैंने डाला है। लहसुन को ना टोटली आप स्किप कर सकते हैं, बट इस चटनी में ना लहसुन का जो फ्लेवर है ना मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, तो मैं ज़रूर से डालती हूँ। अदरवाइज़ अगर आप लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर। तो अब ना इसे ठंडा हो जाने देते हैं, लेकिन ठंडा हो जाने से पहले ना मैंने यहाँ पर फ्रेश स्लाइस किए हुए कुछ नारियल के पीसेस को डाला है। आप चाहें तो सूखा नारियल भी डाल सकते हैं। तो आइए फटाफट से Batter को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर ना Batter भी सेट हो चुकी है। इसमें मैंने एक छोटी चम्मच फ्रूट सॉल्ट को डाला है और यहाँ पर इसे एक्टिवेट करने के लिए थोड़ा सा पानी डालकर एक्टिवेट कर कर ना इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। ये देखिए तो परफेक्ट तरीके से हमारा setdosa का Batter जो है ये बनकर रेडी है। और इसकी कंसिस्टेंसी देखिए बिल्कुल इस तरीके की होनी चाहिए, पोरिंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो बस फटाफट से गर्मा गर्म तवा के ऊपर यहाँ पर मैं डालूँगी थोड़ा सा ऑयल, पानी को छिड़क कर ऊपर से गीले टॉवल से इसे साफ कर देंगे या फिर टिश्यू पेपर का भी यूज़ करें। और ना ये जो Batter है बस इसे लैडल से बस डाल देना है, कोई भी स्प्रेड नहीं करनी है। बस इसी तरीके से डाल कर ना हम ढक देंगे, लो फ्लेम पर इसे कुक करेंगे।
आइए जब तक ये कुक होता है हम चटनी को रेडी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक जार ले लिया है, इसमें हम डाल देंगे मूंगफली, चना और नारियल वाला जो हमने भून कर रेडी रखा था। और यहाँ पर ना इसमें मैंने पानी डालकर इसे हमने चर्न करना है बहुत ही अच्छे से। उससे पहले जब तक ये चर्न होता है हम एक बार चेक कर लेते। ये देखिए कितने अच्छे से बबल्स उठ चुके हैं ना, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बबल्स उठे हैं। तो बस यहाँ पर ना मैंने थोड़ा सा ऑयल लगाया है और इसे ना हम टर्न नहीं करते हैं। आइए बस मैं आपको दिखा देती हूँ कि कितना अच्छा कलर आया है। ये आप देखें ना। तो बस विदाउट टर्न किए हुए हमें इसे अब प्लेटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पर एक प्लेट ले लें और उस पर फटाफट से ये रखते जाएं। और ये ना इतना टेस्टी और यम्मी बनता है ना, गर्मा गर्म इसे खाएंगे ना बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बस इधर ना हमारी चटनी भी पिस कर रेडी है। तो इसे ना एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और चटनी आपको कैसी पसंद है उसी के अकॉर्डिंग इसमें पानी को एडजस्ट करें। तो मैंने थोड़ा सा जार में ना पानी डालकर इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब इसे एक तड़का लगाएंगे जिसमें ना थोड़ा सा हम ऑयल डालेंगे। मैं मूंगफली का तेल यूज़ कर रही हूँ, आप कोई सा भी तेल का यूज़ कर सकते हैं। अब ना मैं इसमें डाल दूँगी छोटी वाली राई एक छोटी चम्मच और चना दाल, उड़द दाल एक बड़ा चम्मच। ये इन दोनों को मैंने मिक्स कर कर डाला है। थोड़ा सा कड़ी पत्ता और यहाँ पर मैं डालूँगी थोड़ा सा हींग। तो आप कोई सा भी ब्रांड ले सकते हैं, लेकिन हींग ज़रूर से डालनी है। हरी मिर्च या फिर लाल मिर्च का तड़का भी आप लगा सकते हैं, बट अगर बच्चों को देना है तो आप टोटली स्किप कर दें। ये देखिए परफेक्ट तरीके से हमारी कोकोनट और मूंगफली की चटनी भी बनकर रेडी है। यहाँ पर setdosa बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। तो आइए मैं आपको इसे तोड़ कर दिखाती हूँ। और ये ना चटनी के साथ आप जब सर्व करेंगे ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। I hope आज की रेसिपी पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Take care, bye bye.